नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। हर अधिवक्ता अदालत में इसी संकल्प और तैयारी के साथ उतरता है कि वह अपने मुवक्किल को इंसाफ दिलाएगा। वकालत के पेशे में नैतिक दायित्व भी यही होता है और इसी से वकील की साख बनती है। इसलिए हर वकील कानूनी बारीकियां और दलीलें पेश करते हुए अपने मुवक्किल के पक्ष को सही ठहराने का प्रयास करता है। अदालतें भी उन पर भरोसा करके चलती है। दरअसल वकील अपने मुवक्किल और न्यायाधीश के बीच एक सेतु होता है। इस तरह कई बार न्यायाधीशों को भी वकीलों की जिरह से कानून की बहुत सारी बारीकियों को समझने में मदद मिलती है। मगर वकील जब इस विश्वास के रिश्ते का फ़ायदा उठाकर जानबूझकर अदालत की आंखों में धूल झोंकने का प्रयास करते हैं तो उससे पूरी न्याय प्रक्रिया गुमराह होती है और न्याय का रास्ता बाधित होता है। सर्वोच्च न्यायालय ने इसी प्रवृत्ति पर चिंता प्रकट करते हुए कहा है कि वकीलों के झूठे बयानों से हमारा विश्वास डगमगा जाता है। सर्वोच्च न्यायालय ने नोट किया कि पिछले तीन चार हफ्तों में सात आठ ऐसे मामले सामने आए जिसमें वकीलों ने झूठे बयान देकर अपने मुवक्किल की सज़ा माफ़ करने या उसमें छूट देने की गुहार लगाई।
पैरा, कानून में यह प्रावधान है कि किसी दोषी के अच्छे आचरण और खराब स्वास्थ्य आदि के मद्देनज़र उसकी सज़ा कम या ख़त्म की जा सकती है, मगर उसके लिए न्यूनतम अवधि की सज़ा काटना ज़रूरी होता है। इसी तरह कुछ पारिवारिक और व्यक्तिगत कारणों से कैदियों को कुछ दिन फरलो पर बाहर रहने की इजाज़त दी जा सकती है। इन्हीं प्रावधानों का लाभ उठाते हुए कुछ वकील अपने मुवक्किल को समय से पहले सलाखों से बाहर निकालने का प्रयास करते हैं। मगर सर्वोच्च न्यायालय ने जिन मामलों का संज्ञान लिया, उनमें देखा गया कि वकीलों ने झूठे बयान और दलील देकर सज़ा माफ़ी की गुहार लगाई। एक मामले में सज़ायाफ्ता चार कैदियों को लेकर कहा गया कि वे चौदह वर्ष की सज़ा काट चुके हैं। यह भी बताया गया कि चारों को हत्या के मामले में सज़ा दी गई थी। मगर अदालत को पता चला कि उन्होंने न केवल चौदह वर्ष की सज़ा पूरी नहीं की थी। स्टॉप।